हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल nishuhope में। आज इसमें हम सीखेंगे सलवार का पोंचा किस तरह से डिज़ाइन किया जाता है घर में, जो हम laces से ही रेडी करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने चौड़ी लेस ली है। अब मैं इसको साइड कर दूंगी। फ्लावर्स के जो हमने कटिंग कर रही हूँ मैं, ये लेस हम अलग से बना लेंगे एक, जो हम पोंचे के ऊपर लगाएंगे। तो देखिए इसको इस तरीके से आप कटिंग करेंगे। अगर आपके पास सिंगल है तो आप सिंगल भी करेंगे, आपके पास जैसी भी लेस है आपको उसी की आपकी क्रिएटिविटी है, आप किस तरह से डिज़ाइन करना चाहते हैं। यहाँ पे मेरे पास चौड़ी लेस थी तो इसके जो फ्लावर्स हैं मैं उसे अलग से कर लूँगी, क्योंकि इसी फ्लावर से मैंने अपनी कमीज को भी डेकोरेट किया है। उसके लिए वीडियो देखने के लिए अगर आप चाहते हैं कि वो वीडियो देखें तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि इस आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल जाए वीडियो की। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास इस तरह से एक चूड़ी लेस है, इसमें जो कपड़ा अंदर फोल्ड किया हुआ था उसको मैं इस तरीके से निकाल दूंगी ताकि जब हम पोंचा स्टिच करें तो उसमें ये सिलाई आराम से आए। जब भी आप पोंचा स्टिच करें, यहाँ पे हमें बुकरम का यूज़ नहीं किया, यहाँ पे मैंने फ्यूज़न पेपर का यूज़ किया है। ये आपको ईज़िली मिल जाएगा, जहाँ से आप रेल वगैरह बुकरम लेते हैं वहीं से आपको ये पेपर भी मिल जाएगा। तो जिस तरह से हम पोंचा स्टिच करते हैं उसी तरीके से लेस को भी हमें सलवार की उल्टी साइड रखते हुए स्टिच करना है इस तरीके से। अगर आप इसमें बुकरम डालेंगे तो आपकी जो सलवार का पोंचा है बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाएगा और वो ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग नहीं देगा। तो यहाँ पे आपको फ्यूज़न पेपर का यूज़ करना है। अगर आप फ्यूज़न पेपर नहीं यूज़ करेंगे तो भी आप ठीक रहेगा, लेकिन फ्यूज़न पेपर से आपकी फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो देखिए यहाँ पे अटैच कर ली है। अब इसको पोंचे की तरह ही दूसरी साइड हमें फोल्ड कर देना है, सीधी साइड। तो इस तरह से हम पहले साइड की सिलाई लगाएंगे। इसमें हमें ज़्यादा सिलाई नहीं लगानी होती, इसमें हम एक दो सिलाई के साथ ही फिनिशिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक सिंगल सिलाई लगा दी है। अब जो मैंने टॉप में सिलाई लगानी है, यहाँ पे मैं एक बारीक लेस अटैच करूँगी, जो वाइट कलर की यूज़ की है मैंने। आजकल इस तरह के पोंचों का बहुत ही ट्रेंड चल रहा है, तो आप घर में अपने ईज़िली खुद से आप ये सलवार के पोंचे स्टिच कर सकते हैं। बहुत ही डिज़ाइनिंग आने वाले सभी वीडियोस में आपको इस तरह के डिज़ाइंस मिलेंगे, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें।
ये देखिए, इस तरीके से अपने पोंचे को हम डिज़ाइनर लुक देंगे। तो ये हमारा पोंचे का टॉप स्टिच भी हो गया है। अब इसके बाद आप चाहें तो सिलाई का यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो मैं आपको बताऊंगी फैब्रिक ग्लू होती है उसका यूज़ करेंगे। मैंने ये ले ली है, इसका सीधा उल्टा देख लेंगे लेस का कौन सा है और उसको फिर अटैच करेंगे। तो जो हमारी स्टिच टॉप स्टिच हुई है वहाँ से मैंने एक एक की मार्किंग कर दी है कि तभी हमारी जो पोंचे की जो हम लेस लगाएंगे उसकी अच्छी फिनिशिंग आएगी। तो देखिए एक एक की मार्किंग कर दी है एक एक इंच की। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्लेस किया है। आप चाहें तो यहाँ पे सिलाई लगा सकते हैं और चाहें तो इसको फैब्रिक ग्लू के साथ अटैच कर देंगे। लेकिन फैब्रिक ग्लू के साथ अटैच करने से पहले मैंने यहाँ पे एक सिंगल सिलाई लगा ली है ताकि ग्लू के साथ अगर उतर भी जाए तो सिलाई तो सेट से बैठी रहेगी। तो एक सिंगल सिलाई के बाद आप इसको ग्लू के साथ अटैच कर सकते हैं। तो ग्लू के साथ अटैच करने का एक सीधा सा फॉर्मूला है। इस तरह से ग्लू लगाने के बाद इसके ऊपर से आप इसको आयरन लगा देंगे तो ये हमारी ग्लू एकदम पक्की हो जाएगी और वॉश करने के बाद भी नहीं निकलेगी। इसको आप थोड़ी देर स्टे रहने देंगे, उसके बाद ही आपके जो साइड के पूंछों की सिलाई है वो लगाएंगे, नहीं तो ये अच्छे से सेट नहीं रहेगी और आपकी ये ग्लू उतर जाएगी। तो देखिए मैंने दूसरा पोंचा भी इसी तरह से रेडी कर लिया है। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। ये मैंने पहले रेडी किया हुआ था, तो देखिए एकदम पक्का हो गया है। इसी तरीके से आप अपने दोनों पोंचों को रेडी कर लेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।